कि सफेद लिबास में लिप्टा पड़ा था मेरा बदन सफेद लिबास में लिप्टा पड़ा था मेरा बदन, तू उसे देखकर डर गया होता सफेद लिबास में लिप्टा पढ़ा था मेरा बदन तू उसे देखकर डर गया होता काश काश तू अपने निकाह से पहले मेरे घर गया होता काश तू अपने निकाह से पहले मेरे घर गया होता उस मंजर को देखके जानी तू मर गया होता बहुत शुक्रिया और ये एक शेर कि लगते रहे हम एक तवील अरसे तलक लगते रहे हम एक तवील अरसे तलक अब आकर वो मनहूस बातें खतम हुई लगते रहे हम एक तवील अरसे तलक और अब आकर वो मनहूस बातें खतम हुई और जब उसने पूछ लिया कि क्यों परेशान हो यकीन जानिये अब आके परेशानिया खतम हुई बहुत शुक्री है ऐ खुदा ये हम पर कैसे अजाब आते हैं उसके जाने के बाद भी उसके खुआब आते हैं ये किन सवालों का पर्चा खुल बैटे तुम येकिन सावालों का पर्चा खूल बैटो तुम नजरें जुकाओ घर जाओ हमें सारे जवाब आते हैं तेरे ख्यालों से बहुत परेशान हूँ मैं हर वक्त आते हैं और बेहसाब आते हैं क्या फर्माया उन्होंने याद किया हमें इसी का तो इंतिजार था चलिए जनाब आते हैं बहुत शुक्रिया जनाब एक आखरी घजल है उसके बाद मकमल करूंगा कि कोई तो मिले ऐसा हमारा जो सहारा हो कोई तो मिले ऐसा हमारा जो सहारा हो उससे हम आवारा हो हमसा वो आवारा हो कोई तो मिले ऐसा हमारा जो सहारा हो उससे हम आवारा हो हमसा वो आवारा हो वो और हम बैठें शबनमी सी रातों में चांद हो वो चौदा का खुशनमा नजारा हो और बादलों के साए में चांदनी सी कुछ फैले दर्मियान मैं इसके एक जहांकता सितारा हो और आप तमाम लोगें की खौईश मैं एक शेर के अंदर पेश कर रहा हूँ आप तमाम लोगें की हो तमाम लोगों को तमन्ना ए दीद उसकी हो मुराद पूरी है कि वो सिर्फ हमारा हो हो मुराद पूरी है कि वो सिर्फ हमारा हो आखरी शेरेज गजलका कि इलतजा है ये मेरी और यही तमन्ना है हम को छोग कर बाकी हर कोई बेचारा हो बहुत शुक्रिया देना